Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी free fire max गेम को खेलते हैं, यूज करते हैं, आप पहले से free fire max को यूज कर रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं अपने free fire max की जो आईडी है उसे हटाकर दूसरे आईडी को लॉगिन करना और उसमें खेलना, तो आप अपने free fire max से अपनी आईडी को लॉग आउट कैसे कीजिएगा, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो अगर आप चाहते हैं अपने free fire max से अपनी आईडी को या दूसरे किसी की आईडी आपने पहले लॉगिन की थी उसे लॉग आउट कैसे कीजिएगा, हटाइएगा कैसे, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर free fire max एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो पहला स्टेप है कि अगर आप पहले से आपने free fire max में दूसरे किसी के आईडी आप यूज कर रहे हैं या आपकी आईडी है जो दूसरे के मोबाइल में है, तो आपको क्या करना है, free fire max एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने अभी अपनी फेस मैंने अभी free fire max को ओपन किया है, जिसमें मेरी ये फेसबुक की आईडी है, मैंने क्रिएट किया हुआ, ये मेरी आईडी है जो मैंने लॉगिन करके रखा है। तो मैं चाहता हूँ इस free fire max से अपने इस आईडी को हटाना, रिमूव करना। तो उस मोबाइल में आपको free fire max को ओपन करना है जिसमें आपकी फेसबुक की आईडी है जो पहले से लॉगिन है। और इसके बाद आपको क्या करना है, राइट साइड में आपको ऊपर में जो सेटिंग का ऑप्शन शो कर रहा है, आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिलेगा। तो आपको नीचे में एक ऑप्शन मिल रहा होगा लॉगआउट का। तो आपको अपने आईडी को हटाने के लिए, रिमूव करने के लिए आपको क्या करना है, लॉगआउट पे क्लिक कर देना है। और आपको यहाँ पर कंफर्म करने के लिए लॉगआउट पे फिर से क्लिक करना है, जिसके बाद आपकी जो आईडी है आपके उस मोबाइल से हट जाएगी, रिमूव हो जाएगी और आपको यहाँ पर फिर से लॉगिन का ऑप्शन है जो शो हो जाता है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने free fire ki id है जो दूसरे के मोबाइल में कभी लॉगिन की थी, आप उसके मोबाइल से हटा सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा।